दोस्तों मैं हूं flipkart में, आपको पता होगा flipkart में यहाँ पे personal loan लेने का ऑप्शन आ चुका है। तो आज की इस वीडियो में यही बताऊंगा कि किस तरीके से आप flipkart से personal loan ले सकते हैं और ये भी मैं आपको लाइव दिखाऊंगा कि आखिर मैं कितने लोन लेने के लिए एलिजिबल हूँ। सारा डिटेल लाइव करेंगे। तो प्लीज़ अगर आपको भी flipkart से personal loan चाहिए तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर आप एलिजिबल नहीं हैं तो किस तरीके से एलिजिबल होंगे सारा डिटेल इसी वीडियो में बताऊंगा, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिए। चलिए जान लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं मैं आ चुका हूं अपने flipkart ऐप में। flipkart ऐप में जैसे ही आएंगे तो आपको यहाँ पे अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे personal loan का ऑप्शन आ रहा है, जो कि बहुत ही बढ़िया है, जो कि flipkart में ही अब आपको personal loan लेने का ऑप्शन मिल रहा है। पहले क्या होता था, जैसे मान लीजिए अगर आपको ऑनलाइन लोन चाहिए तो आप बहुत सारे थर्ड पार्टी ऐप में जाते थे, जहां हमें बिलीव करना मुश्किल होता था कौन सा जेन्युइन ऐप है कौन सा फेक ऐप है। बट flipkart में अगर आपके ऑप्शन आ रहा है तो भी इस वीडियो को देखिए, नहीं आ रहा है तो भी इस वीडियो को देखिए। लाइव में दिखाऊंगा कि मैं कितने के लिए एलिजिबल हूँ और आप कैसे इतने के लिए एलिजिबल हो सकते हैं और कैसे लेना है लोन। तो चलिए मैं यहाँ पे personal loan पे यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। देख सकते हैं मैंने आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने ही यहाँ पे personal loan के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे डिटेल है। यहाँ पे बोल रहा है कि आपको पाँच लाख रुपए तक लोन मिल जाएगा। यहाँ पे पेपरलेस सारा प्रोसेस है, यानी कोई भी फिजिकल डॉक्यूमेंट आपको जमा नहीं करना, फिजिकली कहीं विजिट नहीं करना, यानी सारा ए टू जेड जितना ही प्रोसेस है सब यहाँ पे पेपरलेस और ऑनलाइन होंगे। अप्रूवल्स इन थ्री थर्टी सेकेंड, यानी आपको तीस सेकेंड में ही अप्रूवल मिल जाएगा, यानी दो से तीन मिनट में आपके अकाउंट में पैसे आ जाएंगे। वहीं बात करें यहाँ पे देख सकते हैं अफोर्डेबल ईएमआई, यानी ईएमआई के भी बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। चलिए सब कुछ लाइव देखेंगे। सबसे पहले हमें यहाँ पे फिल करना है कि आपका पैन कार्ड नंबर क्या है, उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद यहाँ पे मेल है फीमेल है क्या है, उसके बाद एक टर्म एंड कंडीशन को यहाँ पे एक्सेप्ट करना है। तो चलिए मैं तीनों डिटेल फिल कर लेता हूँ, फिर मैं आपको आगे का डिटेल बताऊँ। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपने पैन कार्ड का नंबर, यहाँ अपना डेट ऑफ बर्थ, यहाँ मैंने मेल हूँ तो मेल पे क्लिक कर दिया। अब मैं यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करता हूँ और यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं इनकी सबसे अच्छी एक जो खासियत है यही है, यहाँ पे देख सकते हैं no spam calls from flipkart. ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये फीचर मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि अगर जैसे मान लीजिए कहीं भी लोन साइट पे हो चाहे loan app पे हो, अगर आपने गलती से अपना नंबर उन्हें दे दिया या फिर रजिस्टर कर दिया और आप लोन ले या ना ले, वो आपको कॉल कर कर के परेशान कर देंगे कि सर लोन ले लीजिए। इसीलिए यहाँ पे देख सकते हैं पहले इसने बता दिया कि no spam call from flipkart. तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले हमने क्या किया, बेसिक डिटेल डाला जो कि अपना पैन कार्ड का नंबर था, डेट ऑफ बर्थ था, मेल फीमेल, उसके बाद यहाँ पे वर्क डिटेल हमें डालना है कि हम कहाँ पे काम करते हैं, सैलरी क्या है। उसके बाद यहाँ पे लोन ऑफ़र दिखा देगा कि आप कितने के लिए, यानी कितने का लोन लेने के लिए एलिजिबल हैं। तो चलिए हम यहाँ पे पूरा ये डिटेल फिल कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको बताते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पे सैलरी पे क्लिक किया, उसके बाद कंपनी नेम, जिस भी कंपनी में आप नाम मतलब काम करते हैं उस कंपनी का यहाँ पे नाम डाल दीजिए। उसके बाद नेट मंथली इनकम जो भी है आप यहाँ पे डाल दीजिए, गलत मत डालिए, जो भी डिटेल पूछ रहा है सही सही डाल दीजिए, क्योंकि आप सही डालेंगे तभी आपको लोन मिलेगा, आसानी से लोन मिलेगा, कोई भी गलत चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हमें यहाँ पे व्यू लोन ऑफ़र पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे व्यू लोन ऑफ़र पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैंने क्लिक किया, यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे चेक कर रहा है कि मैं कितने के लिए एलिजिबल हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं लाइव आपके सामने यहाँ पे सारा प्रोसेस चल रहा है। उसके बाद ये बताएगा कि मैं कितने लोन के लिए एलिजिबल हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसने बताया कि मैं दो लाख, जी हाँ दोस्तों, दो लाख लोन के लिए एलिजिबल हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही खुशी की बात है। और आपको बता दूँ, वहीं आपको बता दूँ कि ये लोन एक्सिस बैंक द्वारा आपको दिया जा रहा है, तो ये भी बहुत ही बढ़िया बात है। तो चलिए यहाँ पे हम कुछ और डिटेल दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं दो लाख का मुझे अमाउंट मिला है, लेकिन आप इसे कम ज़्यादा भी यहाँ से कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ एक लाख, एक लाख देखते हैं और उसके बाद हम दिखाते हैं कि कितना लिमिट है, क्या है सब कुछ। ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक लाख का लिमिट यहाँ पे डाल दिया। एक लाख का अगर आप यहाँ पे लोन लेते हैं तो आपको यहाँ पे छत्तीस महीने का ई एम आई बनाना चाहें, तैंतीस महीने का, तीस महीने का, सत्ताईस महीने का, जितने मन चाहे उतने का बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे व्यू मोर प्लान पे क्लिक करके आप और भी अपने अनुसार यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, पंद्रह महीने का भी बना सकते हैं। जो भी आपको प्लान पसंद है उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे मान लीजिए मुझे ये वाला पसंद है, ये चौंतीस सौ बानवे रुपये का पर महीने का, यानी ये वाला प्लान मुझे पसंद है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे कंटिन्यू एंड कंफर्म पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे देख सकते हैं लोन समरी आ गया कि आपको ये देख सकते हैं टोटल कितने का लोन है, इतने का। प्रोसेसिंग फ़ी हमारा इतना कट गया तेईस सौ साठ रुपये। उसके बाद यहाँ पे बीस रुपये स्टैम्प ड्यूटी का, नेट डिस्ट्रीब्यूटर अमाउंट यानी मुझे यहाँ पे संतानवे हज़ार छः सौ बीस रुपये यहाँ पे मुझे मिलेगा, यानी जो मेरे अकाउंट में आएगा वो मुझे इतना अमाउंट मिलेगा। उसके बाद मंथली ईएमआई यहाँ पे देख सकते हैं चौंतीस सौ बानवे रुपये पर मंथ यहाँ पे मुझे देना होगा। लोन टेनर की बात करें तो छत्तीस महीने का मेरा लोन होगा। फर्स्ट ईएमआई की बात करें तो पाँच तारीख दसवां महीना 2023 को जाएगा, इस महीने नहीं जाएगा, नौवें महीने में मैं ले रहा हूँ तो। उसके बाद लास्ट ईएमआई की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं पाँच तारीख नौवां महीना 2026 तक मुझे देना होगा, यानी छत्तीस महीने यानी तीन साल का लोन है। तो बस आपको कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और उसके बाद आपसे अकाउंट नंबर पूछेगा कि आप कौन से अकाउंट में पैसे मंगवाना चाहते हैं, और जैसे ही अकाउंट नंबर डालेंगे आपके अकाउंट में पैसे क्रेडिट कर दिया जाएगा। क्योंकि flipkart है, flipkart में personal loan लेना बहुत ही आसान है। और इस पे भी मैंने वीडियो बनाया है कि मुझे 2 लाख का यहाँ पे क्रेडिट स्कोर कैसे मिला, यानी 2 लाख लोन के लिए एलिजिबल मैं कैसे हुआ, ये भी आप जान सकते हैं। मेरे चैनल पे वीडियो डाला हुआ है, सारा डिटेल मैंने उसमें बताया है, तो उस वीडियो को भी देख लीजिए। ये लाइव वीडियो मैंने इसलिए बनाया ताकि आपको पता चल सके कि कैसे हम flipkart से यहाँ पे personal loan ले सकते हैं। सारा डिटेल मैंने लाइव दिखाया, बस यहाँ पे कंटिन्यू करना है और आपको लोन मिल जाएगा। मुझे लोन की ज़रूरत नहीं है, इसीलिए मैं लोन अभी नहीं ले सकता, बट यही डिटेल है, यही प्रोसेस है। बस मैंने आपको प्रोसेस समझाने के लिए सारा डिटेल लाइव बताया। तो इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.